हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आज की वीडियो में। और आज हम बात करने वाले हैं इस skoda Kodiaq के बारे में। लेकिन उससे पहले सभी लोगों को नए साल की बहुत बहुत बधाई है, हैप्पी new year. तो कार की तरफ को वापस आते हैं। तो ये आप देख रहे हो skoda Kodiaq L N K model, जो कि top of the line model है। और मेरे हिसाब से यार ये कार मतलब बेस्ट है, मतलब इस प्राइस रेंज के अंदर ये मतलब आपको भरपूर मजा देने वाली है। एक अच्छा लग्जूरियस फील आपको यहाँ मिलेगा, एक बेटर कंफर्ट है। और मेरे हिसाब से Fortuner से काफ़ी बढ़िया डील है ये कार। ये चीज़ काफ़ी सारे लोग मना करेंगे यार Fortuner तो Fortuner होती है, कैसे Fortuner से कंपेयर कर दी कि ये वो है। हाँ ठीक है, Fortuner का एक अपना अलग ही मजा है, एक अलग ही रुतबा है, मतलब जिसके आगे सब कोई फीका पड़ जाता है। लेकिन भाई अगर मैं प्रैक्टिकलिटी की बात करूँ ना, अगर आप एक अच्छा पैसा कमाने वाले आदमी हो, मतलब एक अच्छा खासा पैसा कमा लेते हो और फैमिली के हिसाब से एक बड़ी गाड़ी देख रहे हो जिसमें आपको एक अच्छा लग्जूरियस फील मिल जाए, एक बेटर कंफर्ट हो, सारे फीचर हो उसमें, ऐसा ना हो कि यार ये इतनी महँगी गाड़ी ले ली फीचर तो है ही नहीं, और पार्ले में ऑडी BMW से थोड़ी सस्ती पड़ जाए, तो ये आपके लिए सबसे बेस्ट चीज़ है। प्राइसिंग वाइज बात करें तो ये जो एल एन के मॉडल है, top of the line model, आपको ऑन द रोड लगभग लगभग मान लो 46-47 लाख रुपीस के बीच में पड़ जाता है। कुछ लोग कहेंगे कि इतनी महँगी गाड़ी है तो इतने में मैं ऑडी में जा सकता हूँ, BMW ले सकता हूँ, मर्सिडीज ले सकता हूँ, उनके स्टार्टिंग वेरिएंट्स ले सकता हूँ। भाई अगर आप मर्सिडीज की ए क्लास लेते हो या क्यू थ्री लेते हो ऑडी की, तो वो भी आपको ऑन द रोड 50 लाख रुपए की पड़ती है। तो काफ़ी बड़ा डिफरेंस आता है यहाँ पे। और भले आप इसका टॉप ना लो, इसके नीचे वाला स्पोर्ट्स मॉडल ले सकते हो या उसके नीचे आप स्टाइल मॉडल ले सकते हो, तो एज कंपेयर अदर ब्रांड्स ये आपको काफ़ी सस्ती पड़ती है। चाबी से शुरुआत करते हैं। हाँ चाबी मुझे थोड़ी फीकी लगी, मतलब यार इतनी महँगी इतनी स्टाइलिश सी कार ले रहे हैं, दिखने में इतनी बढ़िया है, बॉडी डिज़ाइन इतना अच्छा है, लेकिन चाबी चाबी थोड़ा सा मतलब फीकी रह गई। इसमें आपको बेसिक से वही लॉक अनलॉक और बूट अनलॉक का फंक्शन मिलता है और पीछे लोगो है। फ्लिप की का इसमें आपको कोई ऑप्शन नहीं है, स्टार्ट स्टॉप बटन आता है इस कार में, तो चाबी लगाने वाला कोई नहीं। हाँ मैनुअली निकाल सकते हो लेकिन वैसा कोई ऑप्शन नहीं है। ऑटो फोल्डेबल ORVM के ऑप्शन मिल जाएंगे और देखो जैसे प्रॉपर एलईडी सेटअप लाइटनिंग यहाँ पे आपको मिलती है। तो भाई क्या लुक है, मतलब बहुत ही स्टाइलिश एलिगेंट लुक आपको मिलने वाला है। ग्रिल काफ़ी बड़ी है और इसमें आपको 360 डिग्री कैमरा भी मिल जाता है। फ्रंट में पार्किंग सेंसर्स भी आपको मिलते हैं, जो कि आप यहाँ देख सकते हो पूरे इस तरह से साइड तक आ रखे हैं। प्रॉपर एलईडी लाइट्स यहाँ पर आपको मिलती है जिनका स्प्रे बहुत अच्छा है, मतलब नाइट में आपको बहुत ही अच्छी विजिबिलिटी यहाँ पे मिलने वाली है। और साइड में जो आप ये पैनल देख रहे हो ये एक्चुअल में कोई टोइंग वाला नहीं, टो करा के ले आओगे, एक्चुअल में ये आपका हेडलाइट वॉशर है, मतलब अंदर आपको फंक्शन होता है, बटन दबाओगे तो इसमें से वॉशर बाहर आता है और लाइट में स्प्रे मारता है, तो यहाँ पे जो लाइट में जो गंदगी होती है वो सब निकल जाती है। तो ऐसे ऐसे यहाँ पे अमेजिंग फीचर आपको यहाँ पे मिलने वाले हैं। साइड से अगर हम इस कार को देखते हैं तो देख सकते हो कितना बड़ा व्हील बेस यहाँ पे मिलता है, गाड़ी कितनी लंबी है। तो अंदर बैठ के आपको जो सिटिंग कंफर्ट है, जो पोस्चर रहने वाला आपको वो बहुत रहेगा, मतलब आराम से यहाँ पे बैठोगे आप। और गाड़ी दिखने में भी बहुत लंबी लगती है। अराउंड अट्ठाईस सौ एम एम का व्हील बेस इस कार में आपको मिलता है विद 18 इंच अलॉय व्हील्स। आप जो यहाँ पे टायर देख रहे हो इनका साइज 18 इंच का है और चारों टायरों में इनमें आपको डिस्क ब्रेक के ऑप्शंस मिलते हैं। हाँ ग्राउंड क्लियरेंस उतना नहीं है, मतलब अगर आप शहर के अंदर इस गाड़ी को चलाते हो, गाड़ी में अगर आप फुल फैमिली बैठे हुए भी और सामान भी रखा हुआ है, तब भी शहर के अंदर जो भी उबड़ खाबड़ रास्ता है उनमें से ईजिली निकल जाएगी। हाँ, हार्डकोर ऑफ रोडिंग के लिए इसको ले आते हो तो उसमें थोड़ी दिक्कत है, वो Fortuner बहुत ईजीली कर लेती है, लेकिन बाकी किसी भी रास्ते में जाना हो तो ये कार ईजिली अटेम्प्ट उन चीज़ों को कर लेती है। ये फीचर आपने बहुत महंगी महंगी गाड़ियों में देख रखा है, skoda भी आपको ये चीज़ ऑफर करती है। दरवाज़ा खोलने पे ये देख रहे हो डोर प्रोटेक्टर है, अपने आप बाहर निकल जाता है और बंद करने पे इस तरह से अंदर चले आएगा। और ये आपको जो फंक्शन है चारों दरवाजों में मिलता है। तो ये बड़ी यूनिक सी चीज़ है, मतलब रोज़मर्रा देखने को नहीं मिलती है। बाकी ऊपर आपको रूफ बार्स मिल जाएंगे, पैनोरामिक sunroof मिलती है जो कि Fortuner में मिस रहता है, और शार्क फिन एंटीना मिल जाएगा। और इसमें आपको 58 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलती है। जी हाँ, ये गाड़ी आपको सिर्फ पेट्रोल मिलेगी, डीजल इंजन ऑप्शन यहाँ पे नहीं आता, सीएनजी बिल्कुल मत फिट कराना इसमें। और अब इंजन की बात आएगी तो यहाँ पे आपको 2 litre 4 cylinder turbo charge petrol engine मिल जाता है जो कि काफ़ी अच्छी पावर निकालता है, 188 bhp and 320 newton metre of torque. इसमें आपको 7 स्पीड का डीसीटी गियर बॉक्स मिल जाएगा, paddle shifters and sports mode के साथ, और अराउंड 1.8 टन इस कार का कर्व वेट है। अब बैक साइड में अब यहाँ पे उतनी स्पेसिंग नहीं है, लेकिन आप देख सकते हो टेल लाइट कुछ इस तरह से पूरी पीछे तक आ रखी है इस तरह से, तो साइड वाला बंदा भी जो चल रहा होगा वो भी टेल लाइट की जो लाइट्स हैं उनको देख लेगा। सब कुछ एलईडी में ऑप्शंस यहाँ मिलेंगे। ये कार आपको ऑल व्हील ड्राइवर 4x4 के ऑप्शन के साथ मिलती है जो कि काफ़ी अमेजिंग है। skoda Kodiaq का बैज यहाँ पर है, skoda काफ़ी बढ़िया तरीके से यहाँ लिख रखा है, कैमरा यहाँ पे भी आपको दे रखा है। बाकी वही बेसिक चीज़ें सभी हैं इसमें, डिफॉगर, रेयर वाइपर जो भी होता है। यहाँ पे आपको पावर टेल गेट का भी ऑप्शन मिल जाता है। मैं दिखाता हूँ आपको, देखते हैं इतनी कम जगह में खुलता नहीं खुलता है। ओके, थोड़ा क्लोज था लेकिन देख सकते हो इस तरह से पावर टेल गेट फंक्शन होता है इसमें। और बूट स्पेस की बात करें तो ये एक 7 सीटर कार है, उस हिसाब से यहाँ पे ठीक है, इनफ स्पेसिंग आपको मिलती है। जब तीनों रो लगी हुई है ना इस तरह से, अभी तो किसी ने कुछ सामान कर रखा है, इसको मैं जरा एडजस्ट करता हूँ। ओके, तो अब सब कुछ सेट कर दिया। तो इस तरह से थर्ड रो लगी होगी तो यहाँ पे आपको अराउंड 270 लीटर की बूट स्पेस मिल जाती है, जो कि ठीक है, छोटा मोटा यहाँ पे आप स्टफ कैरी कर सकते हो। छोटे मोटे जो लगेज बैग हैं बहुत ईजिली आएंगे। इन सीट्स को आप फोल्ड कर दोगे तो बहुत आराम से आपको आराम से 450 लीटर प्लस की बूट स्पेस इस कार में मिलती है। और एक अच्छी चीज़ मुझे पता क्या लगी, जब आप सीट को फोल्ड करते हो ना इस तरह से, अभी तो सामान रखा है, तो यहाँ पे ऐसा ना लोडिंग लिप ऐसा कोई ख़राब नहीं बनता आपका सामान, ईजिली यहाँ से देखो स्लाइडिंग होके चले आएगा, कहीं पे यहाँ पे अटकेगा नहीं। क्योंकि कुछ 7 सीटर्स कार में ये होता है कि जब सीट फोल्ड करते हो तो पूरी सीट ऊपर को ही रहती है, यहाँ पे देख रहे हो बिल्कुल प्लेन ही आता है, तो लगेज बहुत ईजिली अंदर कैरी इन और कैरी आउट हो जाएगा आपका। इसको बंद करते हैं तो यहाँ पे आपको बटन दे रखा है, इसको दबाएंगे और टेल गेट पूरा यहाँ पे क्लोज जाएगा।
बड़ा सिंपल है ये चीज़। अब आते हैं मेन इसके इंटीरियर में, जहाँ पे आपको एक अलग ही लेवल का मज़ा आने वाला है। गाड़ी को करते हैं अनलॉक और इसका जो इंटीरियर है कुछ इस तरह से है, मतलब क्या बढ़िया क्वालिटी है, दिखने में बहुत अच्छा लगता है, एक अलग ही लग्जरियस फील आपको मिल जाएगा और फीचर्स की भरमार है इसके अंदर। डोर्स में देखेंगे पहले, तो उससे पहले बता दूं, इस गाड़ी में आपको 12 स्पीकर का ऑप्शन मिल जाता है। 12 स्पीकर आते हैं इस कार में। मतलब ये देख लो आप, नॉर्मल गाड़ी में कितने होते हैं दरवाजे पे, दो ऑप्शन होते हैं ना, एक मेन स्पीकर होता है, एक ट्विटर होता है। लेकिन यहाँ पे आप देख रहे हो ये ऊपर ट्विटर दे रखे हैं। I think ये जो वाला ये बेस के लिए है और ये आपका मेन स्पीकर हो गया। तो एक डोर में चार है, तो चार चार, बाकी पीछे की तरफ हो। टोटल गाड़ी में आपको 12 स्पीकर्स मिलते हैं। तो जो सराउंडिंग वाला फंक्शन है वो बहुत अच्छा बनता है इस कार में। और कैंटन के स्पीकर्स आते हैं, अब मुझे पता नहीं इनकी क्वालिटी कैसे है, लेकिन कंपनी वाले कह रहे हैं बहुत बढ़िया क्वालिटी यहाँ पे आपको मिलने वाली इनकी। और जो ड्राइवर को ड्राइवर सीट है, दोनों आपको इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल सीट्स मिलती हैं, मेमोरी फंक्शन के साथ मिलेंगे। और इनका कंफर्ट रियली काफ़ी अच्छा अभी तो उन्होंने पैक कर रखा है, लेकिन प्रॉपर आपको लेदर सीट्स यहाँ मिल जाएंगी बकेट फिनिशिंग के साथ, और काफ़ी कंफर्टेबल इनमें आपको हेडरेस्ट मिल जाते हैं, वो भी एडजस्टेबल है। ऑल राइट, तो हम अंदर आ चुके हैं और ड्राइवर पोजीशन से जो पूरा व्यू है काफ़ी बढ़िया लग रहा है। मतलब अंदर बैठ के बहुत एक्सपेंसिव फीलिंग आ रही है, सिवाय चाबी के। थोड़ा साइड रखते हैं इसको। अब पहले गाड़ी को ऑन करते हैं और देखते हैं डिस्प्ले यहाँ पे कैसी है। तो स्टार्ट स्टॉप बटन यहाँ ऐसे कहीं नहीं, यहाँ पे मिल जाएगा, जहाँ पे नॉर्मल बेसिक कार्स को आप स्टार्ट करते हैं, इसको दबाते हैं। अरे वाह, डिस्प्ले की क्वालिटी रियली काफ़ी अच्छी है। मतलब प्रॉपर एक्चुअल में हर एक गाड़ी की जो डिटेल है सब कुछ यहाँ पे शो हो रहा है। तो प्रॉपर यहाँ पे आपको देख रहे हो डिजिटल डिस्प्ले यहाँ पर आपको मिलती है। इधर आपका जो ये आरपीएम हो गया, इधर आपका स्पीडोमीटर हो गया, और इसको आप यहाँ पे माउंटेड कंट्रोल से सेट कर सकते हैं। इसको ऑन करिए, ऑन होगा। ओके, अभी इंफोटेनमेंट सिस्टम ऑन नहीं हो रहा। I think ये गाड़ी को स्टार्ट करने पे ही होगा। ये जो सिस्टम है ये आपको 9 इंच का मिलता है। दिखने में बहुत बड़ा लगता है, लेकिन एक्चुअली डिस्प्ले वो खाली इतनी सी है यहाँ पे, बाकी वैसे देखने में काफ़ी बड़ा लगता है। साइड में आपको बटन्स दे रखे हैं, मतलब बटन नहीं है खाली, वैसे जेस्चर वाले वैसे ऑप्शन दे रखे हैं आपको। और इनकी क्वालिटी पता है, ये देख रहे हो, इनकी बटन्स की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। मतलब टट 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 जो आवाज़ है बहुत क्लियरली आप सुन सकते हैं। ऑटो क्लाइमेट कंट्रोल है। नीचे आपको वायरलेस चार्जिंग का भी ऑप्शन मिलेगा। वो कैसे, इसको हटाओगे तो यहाँ पे अंदर डी स्पेसिंग दे रखी है, तो कि अंदर तक है, तो अंदर बैठ के फील आपको बहुत प्यारा आएगा। ऊपर से पैरानॉमिक sunroof यहाँ पे दे रखे हैं, तो ऊपर के मज़े भी आप ले सकते हो। सारी लाइट्स यहाँ पे आपको एलईडी में मिलती हैं। ये देख रहे हो, जैसे इस तरह सारी लाइट्स आपको एलईडी मिलेगी। एम्बिएंट लाइटनिंग का भी इसमें आपको ऑप्शन मिलता है, मल्टी कलर वाली मिलेगी, मतलब एक बार में मल्टी कलर भी कर सकते हो उन्हें या फिर सिंगल टोन में भी उनको रख सकते हो। बाकी आपको पता ही है skoda skoda में क्वालिटी आपको अच्छी मिल जाती है, मतलब स्टीयरिंग व्हील को ये जब आप छूगे तो आपको एक अलग ही कंफर्ट और एक प्रॉपर जो फिनिशिंग है स्टीयरिंग व्हील को दिख जाती है। और यहाँ पे देख सकते हो स्टीयरिंग में जैसे जो ओनर है उनका नाम यहाँ पे इस तरह से लिखा हुआ है, थोड़ा भी कैमरे में शो नहीं हो पा रहा होगा लेकिन देख रहे हो अगर आप देख पा रहे हैं यहाँ पे, यहाँ पे आपको ये सॉफ्ट टच दे रखा है, यहाँ पे ये हार्ड प्लास्टिक है, इसे ऑन करते हैं तो इस तरह से मल्टी फंक्शन है भाई, मतलब ऊपर भी है नीचे भी, यहाँ पे आपको जो स्पेसिंग है मिल जाएगी। और जो आर्म रेस्ट है इसको आप आगे पीछे एडजस्ट कर सकते हो, पीछे करोगे तो यहाँ पे आप जो कप होल्डर के ऑप्शन है वो मिल जाएंगे, और इसको हटाओगे तो यहाँ पे एडिशनल और स्पेसिंग है, चाहो तो इसको इस तरह से निकाल के हटा भी सकते हो, बाकी इसमें वैसे लगा देंगे वापस। तो इसमें भी आपको मल्टीपल स्टोरेज के ऑप्शंस मिल जाते हैं। और जो सीट का कंफर्ट है ना भाई वो रियली नेक्स्ट लेवल है, मतलब आप कैसे भी हो, मतलब आपका साइज़ जो भी है, आप काफ़ी हेल्थी हैं, पतले हैं, ये जो सीट्स है ना बहुत अच्छा आपको कंफर्ट देती हैं, भले आपका अंडर थाई सपोर्ट हो, बैक सपोर्ट हो, हेड सपोर्ट हो, हेडरूम स्पेस तो क्लियरली काफ़ी अच्छा है इस कार में, तो कंफर्ट बहुत प्यारा है, नेक्स्ट लेवल है। और इसमें अगर मैं थोड़ा सा घुमाऊँ, इसमें कुछ है ऑप्शंस देखें तो इसके अंदर आपको ऑप्शंस काफ़ी सारे मिल जाएंगे। क्रूज़ कंट्रोल को आप यहीं से ऑपरेट कर सकते हैं और, और भी कई सेटिंग्स है, अभी तो मैं भी अच्छे से ऑपरेट नहीं कर पा रहा, लेकिन देख सकते हैं, ये देख रहे हो आप, मल्टीपल फंक्शंस यहाँ पर आपको दे रखे हैं। तो रियली काफ़ी इंटरेस्टिंग है और इसको बैठ के चलाने का भी फील ही अलग है। यही नहीं, अब काफ़ी सारे लोग कह रहे होंगे सेफ्टी में क्या है इस कार में, भाई सेफ्टी भी काफ़ी अच्छी है, मतलब इस कार को यूरो एनकैप में फाइव स्टार रेटिंग मिल रही है, मतलब फाइव स्टार रेटिंग इस कार को है। सेफ्टी फीचर्स भी ढेर सारे, जो फीचर आप गिनाओगे सब इस कार में आपको मिल जाएंगे। टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम आपको मिलता है, नाइन एयर बैग्स यहाँ पर आपको मिलेंगे, A B S, E B D, traction control, सारे फंक्शन है, आप नाम कहो, it has it. अब बैक सीट में चलते हैं भाई, पीछे भी तो बंदा बैठता है और वहाँ कंफर्ट एक नेक्स्ट लेवल होना चाहिए। तो पीछे की जो सीट्स हैं कुछ इस तरह से दिखती हैं, तीन एडजस्टेबल हेडरेस्ट आपको मिल जाएंगे, आर्मरेस्ट का इसमें आपको ऑप्शन मिल जाता है, और पीछे आपको इस तरह से बढ़िया क्वालिटी के जो सन शेड है वो मिल जाएंगे, मतलब देख रहे हो काफ़ी अच्छी क्वालिटी है इनकी। और पीछे के डोर में भी काफ़ी जगह आपको सॉफ्ट टच मिल जाता है। इवन अगर आप ये चीज़ चेक करो, मतलब जहाँ पे हम वाटर बॉटल कैरी करते हैं ना, रखते हैं, उसके पीछे भी इस तरह से मैट लगा रखी है। ज़्यादातर गाड़ी में खाली प्लास्टिक होता है, तो हर चीज़ में यहाँ पे ध्यान दे रखा है। पीछे भी आपको स्पीकर्स, ट्विटर्स मिल जाएंगे, एक ट्विटर और एक स्पीकर मिलेगा। ये क्रोम में दे रखा है इस तरह से, एम्बिएंट लाइटनिंग का भी ऑप्शन मिलेगा। और सीट मैंने एडजस्ट कर लिया, बैठ के देखें एक बार, अरे वाह, मतलब बहुत अच्छा कंफर्ट यहाँ पे मिलेगा। मैं ज़रा एक बार डोर क्लोज करता हूँ। रियली कंफर्ट बहुत अच्छा, मतलब सीट्स का जो एंगल है वो बहुत अच्छे से आपको होल्ड करता है, मतलब ऐसा नहीं कि दबा रहा है, बहुत प्यार से ऐसे घर के सोफे में आप बैठ रखे हो। सीट्स का एंगल बहुत प्यारा है, सपोर्ट, बैक सपोर्ट सब कुछ आपको प्रॉपर मिलने वाला है यहाँ पे। इवन जो देख रहे हो हेडरूम स्पेस भी काफी अच्छा है, मेरी हाइट छह फीट है, मुझसे लंबा भी कोई आदमी होगा ना वो भी बहुत प्यार से यहाँ बैठ जाएगा। काफी अच्छे अमाउंट में यहाँ पे आपको लेगरूम स्पेस मिल जाता है, और मैं अगर थोड़ा आराम से बैठूं तब मेरे पैर यहाँ पे टच होंगे, मैं बिल्कुल लेट जाऊंगा नीचे।
और अगर आप नॉर्मल बैठोगे तो काफ़ी अच्छी अमाउंट में स्पेसिंग आपको मिलती है। आर्मरेस्ट भी काफ़ी बड़ा है, दो लोगों के हाथ को आराम से होल्ड कर लेगा। तीन ऑप्शन यहाँ पे दे रखे हैं इस तरह से। इसको मैं लगा दूँ वापस तो बिल्कुल चिपक जाता है, तो जो बीच में बैठेगा उसको कोई ऐसी दिक्कत भी नहीं होगी। पीछे भी आपको एसी वेंट दे रखे हैं, यहाँ से भी इनको आप ऑन ऑफ कर सकते हो, इनका जो एयर है उसे कंट्रोल कर सकते हो कि मुझे ठंडी हवा चाहिए या फिर गर्म हवा चाहिए। जैसे मैंने कहा था एक सेवन सीटर कार है, तो आप थर्ड रो में जाना है तो ये सीट मतलब जैसे इनोवा में क्या होता था ना, पूरी सीट ऐसे घूम जाती थी, ऐसा ऑप्शन तो नहीं है यहाँ पे। सीट को आप आगे इस तरह से पूरा शिफ्ट करोगे, फिर इनको थोड़ा फोल्ड करोगे, तब ऐसे यहाँ पे स्पेसिंग बनती है पीछे जाने के लिए। और इस सामान को थोड़ा सा उधर की तरफ को ऐसे फेंकते हैं ज़रा, तो थोड़े जो एज वाले होंगे ना उनके लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट रहेगा या थोड़ा पीछे की तरफ को जाना। तो पीछे की सीट मतलब कंफर्टेबल नहीं है बिल्कुल भी, मतलब छोटे छोटे बच्चे बैठेंगे वही सही है। अगर आप टीनेजर हो तब भी यहाँ पे आप कंफर्टेबल नहीं हो पाओगे। जैसे आप ये देख सकते हो मेरे पैर कैसे हो रखे हैं यहाँ पे, तो इस तरह से मैं बैठ रखा हूँ, तो पीछे इनफ स्पेसिंग नहीं है। हाँ, छोटे छोटे बच्चों को बैठा सकते हो, अगर आप फैमिली को लेके जा रहे हो तो इन सीट्स को आपको काफ़ी आगे करना पड़ेगा, तब यहाँ पे थोड़ा एक टीनेजर बच्चा आ पाएगा। अगर अडल्ट बैठता है तो उसके लिए स्पेसिंग पीछे नहीं है। लेकिन पीछे आपको फंक्शंस मिल जाते हैं, जैसे पीछे भी आपको लाइट्स मिल जाएंगी, सीट बेल्ट का आपको ऑप्शन मिल जाता है, दोनों तरफ को आपको इस तरह से देख रहे हो सीट बेल्ट मिल जाएगी। यहाँ पे थोड़ा सा कुछ रखने के लिए है स्पेसिंग, और इधर आपको वाटर बॉटल होल्डर मिल जाता है। तो पीछे फंक्शन ठीक है, फंक्शन आपको मिल जाते हैं, लेकिन स्पेसिंग उतनी बेहतर नहीं है। लेकिन आगे की तरफ को कमाल की स्पेसिंग है और लाजवाब कंफर्ट आपको मिलता है। लेकिन जो भी हो, ओवरऑल ये कार काफ़ी अच्छी है, मतलब इस प्राइस रेंज के अंदर आपको ये कार काफ़ी कुछ ऑफर कर रही है। मतलब यहाँ पे स्टाइलिंग काफ़ी अच्छी है, काफ़ी प्रीमियम इंटीरियर, लग्जूरियस इंटीरियर आपको मिलता है, क्वालिटी काफ़ी अच्छी मिल जाती है। और एज यूजुअल Volkswagen में और skoda में आपको जो परफॉर्मेंस है और जो हैंडलिंग है वो काफ़ी अच्छी मिल जाती है इन गाड़ियों में। और दिखने वाइज भी कार काफ़ी बढ़िया, मतलब आप चेक कर सकते हो काफ़ी लंबी भी है, दिखने में भी काफ़ी अच्छी है और काफ़ी बड़े बड़े एलॉय व्हील के साथ आती है और ढेर सारे फीचर आपको ऑफर कर रही है। तो आपको भी अगर ये कार अच्छी लग रही है और लेने का मन हो रहा है, फिर टेस्ट ड्राइव लेनी है, इसके बारे में कुछ और जानना है, तो इनका नंबर भाई मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। इन्हें आप कॉन्टेक्ट करना है इस कार के बारे में, फिर किसी और कार के बारे में जानना है, इनके पास सारी कार अवेलेबल है, इन्हें आप कॉन्टेक्ट करना है, ये आपको इन गाड़ियों के बारे में और डिटेल में अच्छे से बता देंगे। और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, औरों को शेयर करें, और चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। बहुत जल्द मिलते हैं आपको ऐसी और नई गाड़ियों के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।